Hi friends, welcome to my channel easy knitting classes. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, एक बुनाई डिज़ाइन लेकर आई हूँ। बहुत आसान सा बुनाई डिज़ाइन है, इसको बिगनर्स बहुत आसानी से बना सकते हैं। और सिर्फ चार सिलाइयों को ये बुनाई डिज़ाइन है और चार सिलाई में कंप्लीट हो जाएगा। चारों सिलाई आप बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। और इसमें जो है आपको फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, यानी कि चार के गुने में। और ये डिज़ाइन पैटर्न बहुत खूबसूरत बनता है, बहुत ही प्यारा लगता है और इतना आसान है जिसे बिगनर्स बहुत आसानी से बना सकते हैं। अगर आप लोग निटिंग में एक्सपर्ट हैं तो भी आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो आप देखिएगा यहाँ पे पैटर्न की जो फर्स्ट रो है वो हमारी फ्रंट साइड से होगी इसमें। और फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़, जेंट्स, बच्चों के, बड़ों के, sweater, cardigan, scarf, muffler, cap, कहीं भी किसी भी डिज़ाइन में किसी भी पैटर्न में डाल सकते हैं। एक बार आप इसे ट्राई ज़रूर करना, अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करना इंस्टा पे, मुझे वहाँ पे आप फोटो भेजिएगा, इंस्टा पे फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर मुझसे कनेक्ट रहते हैं, बात करते हैं, तो एक बार वहाँ पे मुझे आप फॉलो कीजिएगा। तो ये देखिए मुझे भी अच्छा लगता है काफ़ी सारा आप लोगों से बात करके। अब देखिए यहाँ डिज़ाइन पैटर्न की जो फर्स्ट रो है वो फ्रंट साइड से है। तो पहला फंदा मैं यहाँ पे देखिए इस तरह से बुनूंगी, स्लिप नहीं करूंगी, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पे क्या करूंगी, धागा अपनी तरफ लेकर आऊंगी, यहाँ पे दो फंदे में उल्टे बनाऊंगी, वन टू, धागा पीछे लेके जाऊंगी, दो फंदे सीधे, वन टू, ठीक है। यही बस रिपीट करते हुए जाएंगे, चार फंदे यही, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, वन टू, धागा अपनी तरफ, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एज स्टिच को हम सीधा बना देंगे। तो देखिए इस तरह से हम अपने पैटर्न की फर्स्ट रो जो है कंप्लीट कर ली है। और हाँ गाइस, यहाँ पे देखिए मैंने ये नॉर्मल वूल ली है और दस नंबर की मैंने यहाँ पे सिलाइयाँ ली हैं, क्योंकि आप लोग पूछते हैं कि सिलाइयाँ कौन सी ली और वूल कौन सी लिया, तो वो मैं आपको इसलिए बता रही हूँ। अब देखिए सेकंड रो पे आ गए पैटर्न की, तो यहाँ देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे उल्टा, क्योंकि हम उल्टी साइड से हैं, धागा लेके जाएंगे पीछे। अब देखिए यहाँ पे जो फंदा जैसा दिख रहा है वैसा ही बनाएंगे, यानी कि जो फंदे यहाँ पे हमने उल्टे बनाए थे वो अब इधर हमें सीधे दिख रहे हैं। इस तरह से हम इन्हें सीधा बनाएंगे। देखिए वन टू, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू।
अब देखिए धागा पीछे लेके जाएंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, एज स्टिच को हम उल्टा बना लेंगे इस तरह से। अब देखिए पैटर्न की थर्ड रो है फ्रंट साइड से। देखिए आप कैसे बनाएंगे इसको, पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ। तो देखिए जो दो फंदे हम उल्टे बना रहे हैं वो तो हमें हर बार उल्टे ही बनाने हैं फ्रंट साइड से, और रॉन्ग साइड से सीधे। तो देखिए दो फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे। अब ये जो दो फंदे सीधे हैं ना, इस पे डिजाइन डलेगा। ऐसे देखिए इसको दो बार धागा लपेटते हुए सीधा बनाएंगे। नेक्स्ट फंदा दो बार धागा लपेटते हुए सीधा बना लेंगे, बस यही करेंगे इस रो में। दो फंदे उल्टे इस तरह से, धागा पीछे, दो फंदे, देखिए इस तरह से धागा लपेटते हुए ऐसे बनाएंगे। ये देखिएगा धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। देखिए इस तरह से दो बार धागा लपेट के सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। देखिए इस तरह से, ये देखिए दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। देखिए हमने तीन सिलाइयां बना के कंप्लीट कर ली। अब आ गए हम रो फोर पे। तो रो फोर देखिएगा किस तरह से बनाएंगे। पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे। अब जो दो फंदे इधर उल्टे बनाए थे वो इधर हम सीधे बनाएंगे। ये तो हम ऑलवेज ऐसा ही करेंगे। देखिए सीधे बना लिए। अब देखिए धागा तो खैर हमारा पीछे ही रहेगा। ये जो दो फंदे हमने दो बार धागा लपेटा था इनको खोलेंगे, वन टू। अब वापस इनको सिलाई पे ले लेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एक लूप निकालेंगे इस तरह से। ये लूप और ये दो फंदे दोनों को एक कर देंगे इस तरह से। देखिए ऐसे बना लेंगे, ठीक। फिर ये देखिए फिर दो फंदे सीधे, वन टू। अब देखिएगा इसको ऐसे खोलेंगे, वन टू, फिर से हम यहाँ ले लेंगे इस पे, फिर यहाँ से एक लूप निकालेंगे ऐसे। तो देखिए एक लूप वाला फंदा हो गया और ये जो दो फंदे हैं ना इनको दो का एक कर देंगे इस तरह से। फिर दो फंदे सीधे, फिर देखिए यहाँ पे इसको खोलेंगे, वन टू ऐसे लेंगे, यहाँ से एक लूप, फिर देखिए यहाँ से इस तरह से दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे, वो सॉरी एज स्टिच को हम उल्टा बना लेंगे। तो अब देखिएगा यहाँ पे ये जो चार सिलाइयाँ मैंने आपको बताई हैं यही आपको बार बार रिपीट करनी है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं जल्दी जल्दी।
पहला फंदा स्लिप। अब देखिए यहाँ पे दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे किए, पूरी पूरी लाइन बनानी है इस तरह से। दो उल्टे हो गए और ये दो सीधे हो गए। धागा अपनी तरफ, दो उल्टे और दो सीधे। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा जो दूसरा चैनल है वह विजिट नहीं किया तो एक बार विजिट करके देखिएगा, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। वहाँ पे मैं DIY skin care, hair care से रिलेटेड वीडियोस डालती हूँ, प्लस ऑनलाइन शॉपिंग किस तरह से करते हैं कि बच्चों के कपड़े आप लोग सस्ते कम कम पैसों में किस तरह से ख़रीद सकते हैं, तो अफोर्डेबल प्राइस पर, तो उसके लिए आप जो है मेरे दूसरे चैनल पर जा सकते हैं। मार्केट से भी सस्ते कपड़ों का काफ़ी सारे विजिट कीजिएगा, वहाँ पे मैं ऐप्स बताती रहती हूँ, वीडियोस बनाती रहती हूँ, आप कहाँ से ख़रीद सकते हैं, और कपड़ों के रिव्यूज़ करती हूँ। देखिए यहाँ पे सेकंड रो, दो, एक फंदा स्लिप करके दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। और DIY skin care, hair care से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ, जैसे कि आपकी स्किन में दाग धब्बे, झुर्रियाँ, झाइयाँ हैं, बाल झड़ रहे हैं, बाल वाइट हो रहे हैं, तो इस तरह के सॉल्यूशन जो है, इन चीज़ों के सॉल्यूशन आपको मेरे उस वाले चैनल पर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। एक बार विजिट करिएगा, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ये देखिएगा, तो ये दो सिलाइयाँ हमने इस तरह से बनाई, एज स्टिच को उल्टा बना लेंगे इस तरह से, ठीक है। अब देखिए अब हम आ गए अपनी थर्ड रो पे। तो पहला फंदा स्लिप, दो फंदे जो उल्टे हैं उन्हें तो उल्टा ही बना लेंगे इस तरह से देखिए। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया करे तो वीडियोस को लाइक कर दिया कीजिए। अब देखिए जो दो फंदे सीधे हैं ना, इसको दो बार धागा लपेटते हुए बनाएंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, देखिए दो फंदे सीधे, वन टू। और मेरी वीडियोस अगर आप लोगों को अच्छी लगती हैं तो मेरी वीडियोस को share किया कीजिए सभी लोगों के साथ। अगर आप लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब के बगल में जो घंटी जैसा आइकन है उसे ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस आप तक समय से सबसे पहले पहुँचते रहें। तो विजिट जरूर कीजिएगा आप लोग मेरे अदर्स चैनल पर और इंस्टा पे। तो अब देखिए यहाँ पे फोर्थ रो और देख लीजिए। देखिए मैंने आपको दो सिलाइयाँ बहुत आसानी से बता दी। फोर्थ रो, पहला फंदा स्लिप, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, टू, धागा अपनी तरफ। देखो इनको दोनों को खोलेंगे, वापस यही लेंगे और यहाँ से धागा तो खैर पीछे ही रहेगा, ऐसे लूप लेंगे और इन दो को दो का एक कर देंगे इस तरह से। फिर दो फंदे सीधे, फिर देखिए इनको खोलेंगे इस तरह से, फिर यहाँ पे एक लूप लेंगे इस तरह से, दो का एक कर देंगे ऐसे। फिर देखिए वन टू, वापस देखिए इनको खोल लेंगे इस तरह से, यहाँ से एक लूप लेंगे, इस तरह से दो फंदे सीधे, वन, टू। ये देखिए तो ये चार सिलाइयाँ आप रिपीट करते ही जाएगा, डिज़ाइन पैटर्न बहुत खूबसूरत बन के आएगा। इस तरह से देखिए कितना प्यारा है। जब आप इसे ज़्यादा फंदों पे बनाएंगे तो भी ये बहुत ही खूबसूरत बनेगा। यहाँ पे देखिए मैंने थोड़े डार्क कलर में भी बनाया और लाइट में भी। तो आप देखिए यहाँ पे लाइट में भी बहुत प्यारा लग रहा है और डार्क कलर में भी बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करना और comment करके बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी। फ्रंट साइड देखिए इसकी ये है, रॉन्ग साइड देखिए इस तरह से है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़, जेंट्स, बच्चों के, बड़ों के स्वेटर, जैकेट, cardigan कहीं पर भी बनाइए, बहुत ही खूबसूरत बन के आएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.